अध्यापक नौ बजे से पढ़ा रहा है। इस sentence की english जानेंगे आज के इस video में। तो चलिए हम इस sentence को english में translate करते हैं। Sentence के अंत में रहा है। यदि sentence के अंत में क्रिया के साथ रहा है आता है और उसमें कुछ समय भी दिया गया होता है, जैसे इसमें ना कि नौ बजे से, इस तरह का sentence होता है present perfect continuous tense का। ये अफर्मेटिव है। Present perfect continuous tense के अफर्मेटिव sentence को english में translate करने का स्ट्रक्चर, पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इसमें अध्यापक है, यानी पहले हम लिखेंगे द teacher, फिर हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर के लिए हैज, फिर बिन लगाएंगे, उसके बाद वर्ब और वर्ब में आईएनजी। वर्ब है पढ़ा रहा है, पढ़ाना को english में टीच कहते हैं। टीच का आईएनजी फॉर्म यानी टीच के साथ आईएनजी लगाएंगे टीचिंग। उसके बाद हम लिखेंगे सिंस या फॉर का प्रयोग करके sentence का समय बताएंगे। इसमें है नौ बजे से, यानी पॉइंट ऑफ टाइम के लिए सिंस का प्रयोग करते हैं। नौ बजे से यानी since nine o'clock. The teacher has been teaching since nine o'clock. The teacher has been teaching since nine o'clock. अध्यापक नौ बजे से पढ़ा रहा है, इसकी english the teacher has been teaching since nine o'clock. अध्यापक नौ बजे से नहीं पढ़ा रहा है, ये नेगेटिव है। The teacher has not been teaching since nine o'clock. क्या अध्यापक नौ बजे से पढ़ा रहा है, ये इंटरोगेटिव है। Has the teacher been teaching since nine o'clock. Has the teacher been teaching since nine o'clock. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hindi to english translation के नेक्स्ट video में। Present perfect continuous tense के और भी sentences का english translation video आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist मिल जाएगा, वहां क्लिक करके आप ऐसे और भी sentences का hindi to english translation video देख सकते हैं। Thanks for watching.